आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is in HSK pathway PEPA and RuBP are. Okay, अब यहाँ पर हमें HSK pathway की बात करनी है और ये दोनों यहाँ पर जो दे रखा है ये एंजाइम के नाम है। HSK pathway की अगर हम बात करेंगे तो इनको हम बोलते हैं Hatch and Slack pathway. Okay, HSK pathway also हम इनको क्या नाम देते हैं, Hatch and Slack pathway. In short HSK pathway इनको कहा जाता है। ओके, अब ये जो HSK pathway है यानी हैच एंड स्लैक pathway है, इन्हें हम बोलते हैं C4 cycle भी। ओके, अब यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो ये जो प्रोसेस होती है ये परफॉर्म होती है C4 plants में, यानी ऐसे प्लांट्स जो कि ग्रो करते हैं हॉट एंड ड्राई क्लाइमेट्स में। एंड यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो इनकी लीव्स में एक स्पेशल तरीके की एनाटॉमी होती है जिनको बोलते हैं हम क्रांज एनाटॉमी। ओके, और इस स्पेशल एनाटॉमी से हमें ये दिखता है कि जो क्लोरोप्लास्ट होते हैं यहाँ पर दो जगहों पर प्रेजेंट होते हैं। पहला हम कह सकते हैं ये प्रेजेंट होता है मीजोफिल सेल्स में, एंड ऑल्सो इनका जो क्लोरोप्लास्ट है ये प्रेजेंट होता है बंडल शीथ सेल्स में। Okay, mesophyll cells and bundle sheath cells में क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट इनका प्रेजेंट होता है। यानी यहाँ पर देखेंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड का फिक्सेशन भी यहाँ पर दोनों जगहों पर परफॉर्म होगा। अगर हम यहाँ पर डायग्राम देखेंगे हमको क्लियर समझ में आएगा। ये हमारा C4 pathway का डायग्राम हमने लगा रखा है। हमें पता है C4 pathway में मीजोफिल सेल्स में पहला यानी इनिशियल कार्बन का फिक्सेशन होता है, और इनिशियल कार्बन फिक्सेशन के लिए जो एंजाइम इन्वॉल्व होता है उसको हम बोलते हैं पेपकेज। ओके, अब यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो ये हमारा होता है पेपकेज यानी PEP कार्बोक्सिलेज। अब ऑल्सो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि सबसे पहले जो एंजाइम इन्वॉल्व है उसको हम बोलते हैं पेपकेज, जो कार्बन डाइऑक्साइड को क्या करता है, एक्सेप्ट करता है और कार्बन फिक्सेशन में क्या करता है, इन्वॉल्व होता है। इससे यहाँ पर पहला स्टेबल प्रोडक्ट मिलता है जो कि एक 4 कार्बन कंपाउंड का स्टेबल प्रोडक्ट होता है जिसको ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बोलते हैं, OAA। Then यहाँ पर हम देख रहे हैं दूसरा कार्बन का फिक्सेशन यानी कैल्विन साइकिल परफॉर्म हो रहा है कहाँ पर, बंडल शीट सेल्स में। और यहाँ पर जो कार्बन का फिक्सेशन इन्वॉल्व होता है उसके लिए जो एंजाइम इन्वॉल्व होती है जो कि क्या करती है, कार्बन को एक्सेप्ट करती है और फिक्स करने का काम करती है, उसको हम बोलते हैं क्या, रुबिस्को, या फिर हम इनको कह सकते हैं RuBP। तो यहाँ अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर हमारा होगा PEPC, यानी ये होगा पेप केस। ओके, तो यहाँ पर ये करेक्शन होगा, सॉरी। तो यहाँ पर HSK pathway में पेपकेज एंड RuBP दोनों ही क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड के एक्सेप्टर्स हैं। हाइड्रोजन को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, रॉन्ग ऑप्शन है, क्योंकि हमें पता है दोनों प्रोसेस को करने के लिए हमें कार्बन के फिक्सेशन की ज़रूरत होती है। कार्बन फिक्सेशन करने के लिए जो एंजाइम इन्वॉल्व हो रहे हैं उसको हम पेप कार्बोक्सिलेज एंड रुबिस्को बोल रहे हैं। So carbon dioxide acceptor enzyme है ये, ऑप्शन टू यहाँ पर राइट है। एंजाइम्स इन्वॉल्व, ये एंजाइम्स इन्वॉल्व तो हो रहे हैं लेकिन सबसे ज़्यादा सही है कि ये कार्बन डाइऑक्साइड एक्सेप्टर्स हैं, तो ये भी रॉन्ग ऑप्शन है। फोर कार्बन कंपाउंड्स यहाँ पर हम रॉन्ग ऑप्शन कह सकते हैं, क्योंकि जो पेप कार्बोक्सिलेज एंजाइम है अगर यहाँ पर देखा जाए तो ये तीन कार्बन का बना हुआ कंपाउंड होता है, सो ये भी रॉन्ग ऑप्शन हो जाएगा। Correct answer is option two.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।